प्रक्रिया एवं कार्य संचालन नियमों के नियम 295 के तहत विशेष उल्लेख प्रस्ताव में आपने मुझे बोलने का मौका दिया। उपरोक्त उपरोक्त विषय में निवेदन है कि मेरे विधानसभा क्षेत्र आसिंद के नगर पालिका क्षेत्र आसिंद में पूर्ववर्ती सरकार में पूर्व मुख्यमंत्री महोदया वसुंधरा राजे जी सिंधिया द्वारा बजट वर्ष 2013-14 के तहत नवीन राजकीय आईटीआई केंद्र आसिंद नगर में खोलने की घोषणा की गई थी, जिस पर विभाग द्वारा दिनांक 17 बारह 2014 को प्रशासनिक स्वीकृति एवं दिनांक 19 दो 2016 को भवन की वित्तीय स्वीकृति जारी की गई। जिला कलेक्टर भीलवाड़ा के पत्र क्रमांक इकतालीस अठारह दिनांक तेरह ग्यारह दो हज़ार सत्रह को आईटीआई भवन निर्माण हेतु आसिंद क्षेत्र में भूमि आवंटन की गई थी। विभाग द्वारा टेंडर आवंटित कर दिनांक 21 तीन दो हज़ार अठारह को खोला गया वह कार्य आरंभ कर, करवाने हेतु कार्यादेश R S R D C limited Bhilwara द्वारा दिनांक तीन सात दो हज़ार अठारह को संबंधित फर्म को वर्क ऑर्डर दिया गया। तब से अब तक तीन वर्ष पूरे हो जाने पर भी आईटीआई भवन निर्माण का कार्य तीस प्रतिशत भी पूरा नहीं हो पाया है। संबंधित विभाग के उच्च अधिकारियों द्वारा संवेदक को नियमानुसार भुगतान नहीं किए जाने से निर्माण कार्य में रुकावटें उत्पन्न हो रही है, जिससे आईटीआई केंद्र का भवन निर्माण कार्य धीमी गति से चल रहा है। राजकीय आईटीआई आसिंद को वर्ष 2018 से ही राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान गुलाबपुरा के परिसर में संचालित किया जा रहा है, जिसमें वर्तमान समय में विद्युतकार व्यवसाय में 20 प्रशिक्षणार्थी प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे हैं। वर्तमान में राजकीय आईटीआई आसिंद के नवीन सत्र 2021-22 को आसिंद क्षेत्र में ही राजकीय परिसर में स्थापित करवाया जाकर सत्र संचालन कराया जावे, जिससे आसिंद क्षेत्र के आसपास के गरीब परिवार के विद्यार्थियों को इसका लाभ मिल, मिलेगा, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों में आवागमन पर्याप्त मात्रा में नहीं होने से विद्यार्थियों को आईटीआई केंद्र में प्रवेश हेतु वंचित रहना पड़ता है, जबकि राजकीय आईटीआई आसिंद को वर्ष 2018 से ही आसिंद क्षेत्र में संचालित करवाया जाना चाहिए था। अतः मेरा निवेदन यह है कि मुद्दा शिक्षा से जुड़ा हुआ है, इस ओर राज्य सरकार को ध्यान देकर राजकीय आईटीआई केंद्र आसिंद के भवन निर्माण कार्य में आ रही परेशानियों को दूर करवाकर अतिशीघ्र निर्माण कार्य पूरा करवाया जाए एवं आईटीआई केंद्र का नवीन सत्र 2021-22 को आसिंद क्षेत्र में ही संचालित कर, करवाया जाए और नवीन प्रशिक्षण विषय खोले जावे और प्रत्येक प्रशिक्षण विषय में कम से कम 100 सीट आवंटित कर राहत प्रदान करवाएं। धन्यवाद।
माननीय।